Hello everyone, welcome to All India Students Community. दोस्तों आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने परिवार ऑल इंडिया स्टूडेंट्स कम्युनिटी में। हम कर रहे हैं हिंदी और आज से हमारा दूसरा चैप्टर स्टार्ट होगा, जहां पर आप लोगों के सामने 20 क्वेश्चन आएंगे। इन 20 क्वेश्चंस में से आप देखते हैं कितने क्वेश्चन का सही जवाब दे पाएंगे। हर क्वेश्चन के 4-4 ऑप्शन आपके सामने होंगे। एग्जाम की तरह आपको ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ के अपना आंसर कमेंट कर देना है। तो चलो शुरुआत करते हैं। और ये वीडियो आने वाले एग्ज़ाम, चाहे वो यूपी पुलिस का रेडियो ऑपरेटर हो, असिस्टेंट रेडियो ऑपरेटर, या फिर यूपी पुलिस कांस्टेबल या सीटेट, यूपी टेट, या फिर आप बोल सकते हैं कोई भी वनडे एग्ज़ाम जहां पर हिंदी आती है, उन सभी एग्ज़ाम के लिए ये क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट है और हम चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज़ में आप लोगों के लिए लगातार रहूँगा। तो शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है, किसी पद, उपवाक्य आदि की विशेषता दिखाने के लिए शब्द के नीचे एक रेखा खींचते हैं, उस रेखा को क्या कहते हैं? आपके ऑप्शन है प्रश्नवाचक चिन्ह, अधोरेखा, कोष्टक चिन्ह या फिर तिर्यक चिन्ह। जवाब दीजिएगा। किसी पद, उपवाक्य आदि की विशेषता दिखाने के लिए शब्द के नीचे खींची गई एक रेखा क्या कहलाती है? And the right answer will be अधोरेखा। किसी भी पद, उपवाक्य आदि की विशेषता दिखाने के लिए कोई लाइन जब हम नीचे खींचते हैं उसको अधोरेखा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अधोरेखा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 2, मुझे बाहर जाना है, इसमें कौन सा आप बोलेंगे चिन्ह आएगा? मुझे बाहर जाना है, रेखांकित चिन्ह को पहचानिए। प्रश्नवाचक, पूर्ण विराम, अल्प विराम या फिर लाघव चिन्ह। And the right answer will be दोस्तों मुझे बाहर जाना है, यहाँ पर आप पूर्ण विराम का प्रयोग करेंगे तो करेक्ट आंसर होगा ए, पूर्ण विराम। दोस्तों आप 20 में से कितने क्वेश्चन का सही जवाब दे पाएंगे कमेंट करके जरूर बताइएगा और हर क्वेश्चन का जवाब साथ के साथ कमेंट करते रहें। क्वेश्चन नंबर 3, प्रश्नवाचक चिन्ह कौन सा है? बहुत ही आसान क्वेश्चन है। प्रश्नवाचक चिन्ह कौन सा है? चारों ऑप्शन आपके सामने है, ध्यान से पढ़िए और जवाब दीजिए। बिल्कुल यही होता है आप लोगों का प्रश्नवाचक चिन्ह, तो करेक्ट आंसर होगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 4, निम्नलिखित में से निर्देशक चिन्ह कौन सा है? चारों ऑप्शन आपके सामने है, आपको बताना है इसमें से निर्देशक चिन्ह कौन सा है। And the right answer will be, और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा डी, इसको ही निर्देशक चिन्ह बोला जाता है। दोस्तों आप लोगों ने मेरा हिंदी का पीडीएफ लिया हुआ है और वहाँ पर आपने विराम चैप्टर को अगर पढ़ लिया है तो आप इन क्वेश्चंस का सही जवाब दे रहे होंगे। अगर अभी तक आप लोगों ने वो करंट अफेयर्स का पीडीएफ नहीं खरीदा है तो ये मेरा नंबर है 7827034344। इस नंबर पर फ़ोनपे, पेटीएम या गूगल पे करके 75 रुपीज़ में आप ये हिंदी के नोट्स ले सकते हैं, जिसका आप प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। इसके बाद आपको हिंदी का कोई भी बुक वगैरह पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इन पीडीएफ को पढ़िए जो मैंने खुद हैंड रिटन मेरे बनाए हुए हैं, बेहतरीन नोट्स हैं जो मैंने बनाए थे और यही नोट्स आप लोगों के लिए अवेलेबल हैं।
इन नोट्स को पढ़ने के बाद आपको किसी भी बुक की ज़रूरत नहीं होगी। टेस्ट सीरीज़ के लिए मैं अलग से क्वेश्चन आप लोगों के लिए लगा ही रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 5, अल्प विराम का चिन्ह कौन सा है? अल्प विराम, चारों ऑप्शन आपके सामने देखिए और बताइएगा अल्प विराम किसको बोलते हैं। And the right answer will be, और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन बी, यही होता है अल्प विराम, कोमा जिसको आप बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित चिन्हों में से पूर्ण विराम को पहचानिए। पूर्ण विराम का साइन कौन सा होता है ये आपको पहचानना है। तो दोस्तों करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? A will be the right answer. बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता होगा, बहुत बढ़िया, आप लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने अभी तक वीडियो को दोस्तों लाइक नहीं किया है, तो आप लाइक जरूर किया करें अगर आप चाहते हैं डेली वीडियो मिले। और हाँ, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एक बेल आइकन है साइड में, उस बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे कि जब भी आपको कोई भी वीडियो मैं अपलोड करूँ आपको सारी वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेखांकित चित्र कौन सा है? जब हम ये वाला चिन्ह बना देते हैं, इस चिन्ह से क्या मतलब है? लोप सूचक, स्थान सूचक, समाप्ति सूचक या टीका सूचक? जवाब दीजिएगा। और दोस्तों इसको बोलते हैं लोप सूचक चिन्ह। क्या बोलते हैं? लोप सूचक चिन्ह। क्वेश्चन नंबर 8, संज्ञा की द्विरुक्ति हो तो उनके बीच कौन सा चिन्ह रहता है? संज्ञा की द्विरुक्ति हो तो उनके बीच रहने वाला चिन्ह अवतरण, योजक, निर्देशक या कोष्ठक। जवाब दीजिएगा, करेक्ट आंसर क्या होगा? तो संज्ञा की जब द्विरुक्ति होगी तो उनके बीच में लगने वाला साइन दोस्तों योजक चिन्ह होता है। हमेशा याद रखिएगा, द्विरुक्ति होने पर कौन सा साइन लगेगा? बहुत बढ़िया, बोलो वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ दोस्तों हम बढ़ रहे हैं और क्वेश्चन नंबर 9 है, किस वाक्य में विराम चिन्ह का प्रयोग उचित नहीं है? उचित प्रयोग जहां पर नहीं हो। मैं मनुष्य से मानवता देखना चाहती हूँ, उसे देवता बनाने की मेरी इच्छा नहीं। यह दूर से, बहुत दूर से आ रहा है। सुनो सुनो वह गा रही है। प्रिय महाशय मैं आपका आभारी हूँ। कहाँ पर विराम चिन्ह का उचित प्रयोग नहीं है? तो दोस्तों वो है सुनो सुनो के अंदर, यहाँ पर विराम चिन्ह का उचित प्रयोग नहीं है। क्वेश्चन नंबर 10 ध्यान से पढ़िए और उसके बाद कमेंट करिए। निम्न में से कौन विराम चिन्ह का प्रकार नहीं है? यानी कि जो विराम चिन्ह नहीं होता, निर्देशक, लाघव, उपदेशक या विवरण। कमेंट करिएगा जो विराम चिन्ह का प्रकार नहीं है। तो विराम चिन्ह के अंदर दोस्तों उपदेशक नहीं होता, निर्देशक भी होता है, लाघव भी होता है और विवरण भी। क्वेश्चन नंबर 11, जहां वाक्य की गति अंतिम रूप से ले विचार के तार टूट जाए, वहां किस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है?
And the right answer will be योजक, अल्पविराम, उद्धरण या पूर्ण विराम। जहां वाक्य की गति अंतिम रूप ले और विचार के तार टूट जाए वहां किस प्रयोग चिन्ह का प्रयोग होगा? तो दोस्तों करेक्ट आंसर होगा पूर्ण विराम। पूर्ण विराम will be the right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं। कोष्ठांकित विराम चिन्ह का नाम क्या है? कोष्ठांकित विराम चिन्ह का नाम योजना विराम, अर्ध विराम, अल्प विराम या निर्देशक चिन्ह। जवाब दीजिएगा। Question number 12। And the right answer will be अर्ध विराम। क्वेश्चन नंबर 13 आपकी स्क्रीन पर है। विराम चिन्ह प्रयोग किया जाता है, मतलब ये वाला जो विराम चिन्ह है इसका क्या नाम है? विराम चिन्ह, तुल्यता सूचक, लाघव चिन्ह या संयोजक चिन्ह। दोस्तों जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है प्लीज़ एक बार लाइक करें। And the right answer will be तुल्यता सूचक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विराम चिन्ह प्रयुक्त होता है, ये वाला विराम चिन्ह कहाँ पर प्रयुक्त होता है? ये वाला विवरण चिन्ह बोलते हैं, तुल्यता सूचक, लाघव या संयोजक। तो दोस्तों हम थे विराम चिन्ह प्रयुक्त होता है, ये होता है हमारा संयोजक चिन्ह। इस साइन की अगर मैं बात करूँ ये है संयोजक चिन्ह। क्वेश्चन नंबर 15, विराम का अर्थ क्या है? ठहरना, चलना, बिछुड़ना या इनमें से कोई नहीं। विराम का अर्थ, and the right answer will be ठहरना या रुकना। विराम का अर्थ होता है ठहरना या रुकना। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, श्री कामता प्रसाद गुरु जी के अनुसार विराम चिन्हों को किस भाषा से लिया हुआ माना गया है? अरबी, अंग्रेजी, फ्रेंच या चीनी। विराम चिन्हों को किस भाषा से लिया गया? कमेंट करिए। And the right answer will be अंग्रेजी। क्वेश्चन नंबर 17, श्री कामता प्रसाद जी के अनुसार विराम चिन्हों की संख्या कितनी है? 20, 18, 17 या 6। कमेंट करें। And the right answer will be 20। 20 जो है विराम चिन्हों की संख्या है। क्वेश्चन नंबर 18, अल्प विराम चिन्ह को पहचानो। अल्प विराम चिन्ह कौन सा है? अभी अभी मैंने इसके बारे में जिक्र किया था, कोमा को ही अल्प विराम बोलते हैं, तो A will be the right answer. Question number 19, Ashish, Rahul, Raja, Shukla और वैभव अपने कार्य में संलग्न है, इस वाक्य में उचित विराम चिन्ह कौन सा होगा? बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों जब बहुत सारे नाम आने लगे तो वहाँ पर जो होता है वो कौन सा होता है? बिल्कुल सही पहचान रहे हो आप, ये लगेगा आशीष, राहुल, राजा, शुक्ल और वैभव। तो करेक्ट आंसर होगा ए, कोमा का इस्तेमाल यहाँ पर किया जाएगा, अल्प विराम। आनंद घर आया, थोड़ी देर रुका और चला गया, इस वाक्य में उचित विराम कौन सा होगा? जहाँ दो या दो से अधिक वाक्यांश आते हैं वहाँ पर दोस्तों हम किसका इस्तेमाल करते हैं बताइए।
बिल्कुल अल्प विराम का। आनंद घर आया, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, पहले आनंद घर आया, उसके बाद थोड़ी देर रुका और चला गया। तो करेक्ट आंसर होगा A, A will be the right answer. तो दोस्तों ये था आज का हमारा विराम से 20 सवालों का एक वीडियो। नेक्स्ट क्लासेस में 20 सवाल और आएंगे और ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हो जाएगा। और मैं उम्मीद करता हूँ इस चैप्टर से अब आप लोगों का एक भी नंबर नहीं घटेगा। अगर अभी तक आपने पीडीएफ नहीं लिया है तो पीडीएफ लेकर इस चैप्टर को अपना पढ़ लीजिए, पूरा कंप्लीट कर लीजिए। प्रैक्टिस मैं यहाँ पर करा ही रहा हूँ। ये मेरा नंबर है जो आपकी स्क्रीन पर है। सिर्फ आपको 75 रुपीज़ पे कर देने हैं। फ़ोनपे, पेटीएम, गूगल पे या अमेज़न पे, कुछ भी आप इस नंबर पर भेजकर स्क्रीनशॉट भेज देना। स्क्रीनशॉट मिलते ही आपको नोट्स आपके नंबर पर मिल जाएंगे। आप अपने किसी दोस्त वगैरह या पेरेंट्स वगैरह से भी इस पर पेमेंट करा के उसका स्क्रीनशॉट अपने नंबर से दे सकते हैं। दोस्तों हर रोज़ शाम को 6 बजे मैं कोशिश करता हूं आप लोगों के लिए एक टेस्ट लेकर आया जाए, जिससे कि आप लोगों का हिंदी पहले से बेहतर हो और आप पूरे में से पूरा स्कोर कर पाएँ। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। अभी तक लाइक नहीं किया तो एक बार प्लीज़ सभी लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.